पिछले कार्यक्रम में हमने नई कहानी के प्रणेता Rajendra Yadav के द्वारा रचित कहानी Jahaa Laxmi Kaid Hain की कहानी के तत्वों के आधार पर समीक्षा की थी। प्रस्तुत कार्यक्रम में आलोच्य कहानी के कुछ महत्वपूर्ण चयनित गद्यांशों की संक्षिप्त व्याख्या प्रस्तुत की जा रही है। हिंदी साहित्य में किसी भी गद्यांश की व्याख्या करने के लिए सामान्यतः निम्नांकित बिंदुओं का ध्यान रखना आवश्यक होता है। व्याख्या करने के लिए सबसे पहले व्याख्या के लिए प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ प्रस्तुत करना होता है। संदर्भ में रचना और रचनाकार का नाम बताना होता है। संदर्भ के पश्चात प्रसंग में आलोच्य गद्यांश के पूर्व की कथा अथवा संबंधित प्रसंग को बताना चाहिए। प्रसंग के पश्चात व्याख्या करनी चाहिए। व्याख्या का तात्पर्य अनुवाद नहीं है। व्याख्या का अभिप्राय आलोच्य गद्यांश का शाब्दिक हेरफेर भी नहीं है। व्याख्या में हमें शब्दों के फेर में न पड़ते हुए मूल भावों को समझकर उन्हें समझाने की चेष्टा करनी चाहिए। व्याख्या के पश्चात कुछ शिक्षाविद केंद्रीय भाव बताने की बात भी कहते हैं। यह भी एक प्रकार से व्याख्या का ही अंग है। इसे व्याख्या के साथ भी रखा जा सकता है और अलग से भी बताया जा सकता है। व्याख्या के पश्चात गद्य सौंदर्य के अंतर्गत उस गद्यांश की विशेषताओं जैसे भाषा, शैली, शब्द शक्ति, शब्द गुण, तुलनात्मकता तथा अन्य कोई महत्वपूर्ण बात हो तो वह भी बताना चाहिए। कभी-कभी कुछ विद्यार्थी गद्यांश में अंतर्निहित मनोविज्ञान अथवा दार्शनिक भावों को भी बताते हैं, जो प्रसंगानुकूल एवं युक्तिसंगत रहता है। एकदम घबराकर जब गोविंद की आंखें खुली तो वह पसीने से तर था और उसका दिल इतने जोर से धड़क रहा था कि उसे लगा कहीं अचानक उसका धड़कना बंद न हो जाए। अंधेरे में उसने पांच छह बार पलकें झपकाई। पहली बार तो उसकी समझ में ही न आया कि वह कहाँ है, कैसा है। एकदम दिशा और स्थान का ज्ञान वह भूल गया।
पास के हाल की घड़ी ने एक का घंटा बजाया तो उसकी समझ में ही न आया कि वह घड़ी कहाँ है, वह स्वयं कहाँ है और घंटा कहाँ बज रहा है। फिर धीरे धीरे उसे ध्यान आया। उसने जोर से अपने गले का पसीना पोंछा और उसे लगा उसके दिमाग में फिर वही खटखट गूंज उठी है जो अभी गूंज रही थी। प्रस्तुत गद्यांश राजेंद्र यादव द्वारा लिखी गई कहानी Jahaa Laxmi Kaid Hain से लिया गया है। इस कार्यक्रम में व्याख्या किए जाने वाले सभी गद्यांशों का संदर्भ यही रहेगा। नई कहानी के प्रणेता राजेंद्र यादव ने अपनी कहानी Jahaa Laxmi Kaid Hain का प्रारंभ करते हुए यह बताया है कि यह कहानी भगवान विष्णु की पत्नी लक्ष्मी की नहीं, अपितु यह कहानी लाला रूपाराम की बेटी लक्ष्मी की है। लक्ष्मी ने अपने भाई रामस्वरूप के माध्यम से पढ़ने के लिए गोविंद से पत्रिकाएँ मंगवाई। पढ़ने के बाद उसने कुछ पंक्तियों के नीचे नीली स्याही से रेखाएँ खींच दी। गोविंद ने उन्हें पढ़ा। उनमें लिखा था कि मुझे इस वातावरण से बाहर निकालो, अन्यथा मैं आत्महत्या कर लूँगी। लक्ष्मी के द्वारा रेखांकित पंक्तियों को पढ़ने के बाद गोविंद सो जाता है। अचानक रात को लगभग एक बजे उसे स्वप्न आता है, जिसे देखकर वह घबरा जाता है। उसी समय उसे ऐसा भी लगता है जैसे कोई उसका किवाड़ खटखटा रहा हो। नींद में घबराने के बाद जब वह जागा तो उसने महसूस किया कि डर के कारण रक्तचाप बढ़ने से उसका दिल जोर-जोर से धड़क रहा है। उसे इस बात का भी अभिज्ञान न रहा कि वह कहाँ है, कैसा है और किस स्थान पर है। धीरे-धीरे दूर कहीं पास के किसी हाल की घड़ी ने जब एक का घंटा बजाया, तब कहीं धीरे-धीरे उसे ध्यान आया कि वह कहाँ है और फिर उसने डर के कारण आए अपने पसीने को पोंछा। फिर भी उसके दिमाग में वही किवाड़ खटखटाने की ठक-ठक की आवाज़ तो गूंजती ही रही। आलोच्य गद्यांश में खड़ी बोली का परिष्कृत रूप द्रष्टव्य है। प्रस्तुत अवतरण प्रसाद गुण और अमिधा शब्द शक्ति से अनुप्राणित है। संपूर्ण गद्यांश को पढ़ने से गोविंद की मानसिक स्थिति का एक चित्र उभर कर सामने आता है। गोविंद की मानसिकता मनोविज्ञान संप्रेरित है। सोने के पहले व्यक्ति जिस प्रकार सोचता है, स्वप्न में प्रायः वही सब कुछ अतिरेक के साथ उभर कर सामने आता है।
फिर उसे धीरे धीरे याद आया कि यह भ्रम ही था और वह लक्ष्मी के बारे में सोचता हुआ ऐसा अभिभूत सोया था कि वह स्वप्न में भी छाई रही। लेकिन वास्तव में यह आवाज़ कैसी विचित्र थी, कैसी साफ थी। उसने कई बार सुना था कि अमुक स्त्री या पुरुष से स्वप्न में आकर कोई कहता है, मुझे निकालो, मुझे निकालो। व्याख्या अंश एक के अनुसार गोविंद को यह समझ में नहीं आ रहा था कि दरवाजे पर किसी ने तीन चार बार खटखट करते हुए गिड़गिड़ाकर कहा था कि मुझे निकालो, मुझे निकालो। क्या सचमुच किसी ने यह कहा था या फिर कोई स्वप्न था? बहुत देर तक गोविंद स्वप्न और यथार्थ की उलझन में संभ्रमित रहा। फिर धीरे धीरे उसे अनुभव होने लगा कि यह भ्रम ही था। यहाँ आकर किसी ने उसके दरवाजे के किवाड़ों को खटखटाया नहीं था। सोने के पहले लक्ष्मी के बारे में किया गया चिंतन ही स्वप्न में उभर कर आया था। फिर भी वह विश्वास नहीं कर पाया कि यह कोई स्वप्न था, क्योंकि मुझे निकालो जैसी ध्वनि बहुत ही स्पष्ट रूप से उसे सुनाई दी थी। आलोच्य गद्यांश में गोविंद के माध्यम से राजेंद्र यादव ने स्वप्न और चिंतन के संभ्रम का बहुत सुंदर चित्र अंकित किया है। जितनी बार वह उन्हें पढ़ता, उसका दिल एक अनजाने आनंद के बोझ से धड़क कर डूबने लगता और दिमाग उसी तरह भन्ना उठता जैसा उस समय भन्नाया था जब यह पत्रिका उसे मिली थी। यद्यपि इस बीच उसकी मानसिक दशा कई विकट परिस्थितियों से गुजर चुकी थी, फिर भी वह बड़ी देर तक काली स्याही से छपे कहानी के अक्षरों को स्थिर निगाहों से घूरता रहा। गोविंद के पास उसकी पत्रिका वापस आ गई थी। लक्ष्मी ने उस पत्रिका के सैंतालीसवें पन्ने पर कुछ पंक्तियों को स्याही से रेखांकित किया था। गोविंद ने लगभग 20 बार उन पंक्तियों को देखा। लक्ष्मी के द्वारा लौटाई गई पत्रिका में रेखांकित पंक्तियों को जितनी बार गोविंद देखता था, उतनी ही बार पढ़ने के बाद वह एक अनजाने आनंद की अनुभूति से स्पंदित हो जाता था। कभी वह आनंदित हो जाता था तो कभी उसके दिल की धड़कन बढ़ जाती थी और वह एक अयाचित भावना में डूबने लगता था। मानसिक रूप से उसके सोच में अनेक उतार चढ़ाव आ रहे थे और वह अनेक विकट स्थितियों में भ्रमण करने के बाद भी किसी बिंदु पर ठहर नहीं पा रहा था।
गोविंद की मानसिकता का बहुत सुंदर चित्र आलोच्य गद्यांश में अनुरेखित हुआ है। जब कोई एक विलक्षण घटना जीवन में अचानक घटित हो जाती है तो मनुष्य के मन और बुद्धि के बीच का सामंजस्य असंतुलित हो जाता है। फलस्वरूप आशा और निराशा तथा भय और आनंद के बीच संबंधित व्यक्ति का मन पेंडुलम की भांति इधर से उधर डोलने लगता है। गोविंद की भी यही स्थिति हो गई थी। इधर मधुर सत्य पर विश्वास नहीं होता। मैं चाहे उसे न देख पाया हूं, उसने तो जरूर ही मुझे देख लिया होगा। अरे ये लड़कियां बड़ी तेज होती हैं। गोविंद की इच्छा हुई अगर उसे इसी क्षण शीशा मिल जाए तो वह लक्ष्मी की आंखों से एक बार अपने को देखे, कैसा लगता है। लक्ष्मी के द्वारा लौटाई गई पत्रिका को गोविंद ने बार बार देखा। एक अनजाना सा अनछुआ प्रेम का भाव उसके मन में उभर कर आने लगता है। वह बराबर लक्ष्मी के बारे में सोचने लगता है। कभी उसे विश्वास होता है और कभी नहीं कि पत्रिका के पन्नों में छपी पंक्तियों को लक्ष्मी ने ही रेखांकित किया है। जब उसे लगने लगता है कि यह काम लक्ष्मी का ही है तो उसके मन का कौतूहल और अधिक बढ़ जाता है। गोविंद सोचता है कि मैंने तो उसे अर्थात लक्ष्मी को नहीं देखा है, किंतु मुझे उसने जरूर देखा होगा। वह सोचने लगा कि व्यावहारिक धरातल पर ये लड़कियां लड़कों की तुलना में अधिक तेज होती हैं। मैं चाहे उसे न देख सका हूं, पर उसने मुझे देखा होगा। वह सोचने लगता है कि आखिर उसमें ऐसा क्या है जो लक्ष्मी जैसी लड़की उसकी ओर आकर्षित हो रही है। वह सोचने लगा कि इस समय काश यदि उसके पास एक दर्पण होता तो वह उसमें अपना चेहरा देखता, अपनी आंखों से नहीं अपितु अपनी आंखों को लक्ष्मी की आंखें मानते हुए देखता कि वह कैसा दिखता है उसकी नज़र में। आलोच्य गद्यांश में गोविंद की मनस्थिति का जो चित्र अंकित हुआ है उससे ऐसा प्रतीत होता है कि वह एक तरफा प्रेम के बंधन में पड़ चुका है। यह मुग्धावस्था है, विशेषकर उन स्थितियों में जबकि गोविंद ने लक्ष्मी को अभी तक देखा ही नहीं है। केवल उसके द्वारा रेखांकित की गई पंक्तियों को अनेक बार पढ़ने पर औत्सुक्य के साथ साथ उसके मन में यह भाव उदित हुआ है। लक्ष्मी के बारे में प्रश्नों का एक झुंड उसके दिमाग पर टूट पड़ा, जैसे शिकारी कुत्तों का बाड़ा खोल दिया गया हो या एक के बाद एक सिर पर कोई हथौड़े की चोटें कर रहा हो। बड़ी निर्ममता और क्रूरता से जैसे छत पर से अचानक गिर पड़ने वाले आदमी के सामने सारी दुनिया एक झटके के साथ एक क्षण में चक्कर लगा जाती है, उसी तरह उसके सामने सैकड़ों हजारों चीजें एक साथ चमक कर गायब हो गई। लाला रूपाराम की चक्की में गोविंद ईंटों के ऊंचे चौकोर तख्तनुमा चबूतरे पर पुरानी छोटी सी संदूकची के आगे बैठा हुआ हिसाब लिख रहा था। इस बीच उसे लक्ष्मी का स्मरण आ जाता है। उसके मन में बार बार यह प्रश्न उठता है कि आखिर यह लक्ष्मी है कौन। लक्ष्मी के संबंध में गोविंद जितना अधिक सोचता है उतना ही वह उलझता जाता है। उसे ऐसा प्रतीत होता है कि जब भी वह कौतूहल ग्रसित होकर लक्ष्मी के बारे में विचार करता है, उसके सामने जैसे प्रश्नों का बड़ा समूह आकर टूट पड़ता है। ठीक वैसे ही जैसे किसी ने किसी व्यक्ति के ऊपर बंद किए हुए शिकारी कुत्तों का बाड़ा एकदम खोल दिया हो। उसे यह भी प्रतीत होता है कि लक्ष्मी के संबंध में उभरते ये प्रश्न उसके सिर पर हथौड़े के समान बड़ी निर्ममता और क्रूरता से प्रहार कर रहे हों, अथवा जैसे वह किसी छत के ऊपर से गिरा हो और उसके सामने सारी दुनिया का सत्य उभर कर आ गया हो, सारी दुनिया एक झटके के साथ चक्कर लगाकर आ गई हो। ऐसा भी लगता है जैसे अनेक वस्तुएं उसके सामने उभर कर चमकने लगी हों और फिर चमक कर लुप्त हो गई हो, जैसे लक्ष्मी और उसकी स्मृति। आलोच्य गद्यांश में लक्ष्मी के संबंध में औत्सुक्य से भरे हुए गोविंद की मानसिकता का बहुत सुंदर और प्रभावी शब्द चित्र वर्णित किया गया है। देखो, आज की तारीख तक यह बेचारा भाग दौड़कर लू धूप की चिंता छोड़कर जमा कर रहा है। एक पाई उसमें से खा नहीं सकता जैसे किसी दूसरे का हो। अब मान लीजिए कल यह मर जाता है तो यह सब किसके लिए जमा किया गया? बेचारे के साथ कैसी लाचारी है, मर कर जी कर नौकर की तरह जमा किए जा रहा है। न खुद खा सकता है या न देख सकता है कि कोई छू भी ले, जैसे धन के ऊपर बैठा सांप खुद उसे खा नहीं सकता, खाने तो खैर देगा ही क्या, उसकी रखवाली करना और जोड़ना। और लाला रूपाराम के प्रति दया से अभिभूत होकर चौकीदार ने एक गहरी सांस ली।
चौकीदार दिलावर सिंह, मिस्त्री सलीम और गोविंद के बीच का वार्तालाप। चौकीदार गोविंद को बताता है कि इस उम्र तक लाला रूपाराम ने इतनी दौलत जोड़कर रखी है, अब इसका ये कमबख्त करेगा क्या? लोग जमा करते हैं कि बैठकर उसका उपभोग करेंगे, लेकिन यह राक्षस तो जमा करने में ही लगा रहता है। लाला रूपाराम के संबंध में चौकीदार दिलावर सिंह कहता है कि लाला रूपाराम बिना गर्मी सर्दी की परवाह किए इधर उधर भाग दौड़कर यह सब कुछ संचित कर रहा है। अब इसमें तकलीफ देने वाली बात यह है कि यह धन तो संचित कर रहा है, किंतु उसका कोई उपयोग भी नहीं कर रहा है। ऐसा लगता है जैसे यह इसका धन नहीं हो, किसी और का धन हो। हालत यह है कि जब यह खुद ही नहीं खा रहा है तो भला दूसरों को क्या खाने देगा। यह तो एक सांप के समान उस धन पर कुंडली मारकर बैठकर उसकी रखवाली कर रहा है। आलोच्य गद्यांश में लाला रूपाराम जैसे व्यक्तियों की उस मानसिकता का वर्णन है जो अपनी पूरी जिंदगी धन संचय करने में व्यतीत कर देते हैं, किंतु उस धन का उपयोग न तो वे स्वयं करते हैं और न ही किसी और को करने देते हैं। इन लोगों के बड़े बूढ़ों का कहना था कि लड़की उनके खानदान में भगवान होती है। अब तो अपना लाला कभी इस ओझा के पास जा, कभी उस पीर के पास जा, कभी उसकी मानता, कभी उसका संकल्प, दिन रात बस यही कि हे भगवान मेरी लड़की हो। और पता नहीं कैसे भगवान ने सुन ली और लड़की आई। आप विश्वास नहीं करेंगे। फिर तो सचमुच रूपाराम के नक्शे बदलने लगे। पता नहीं गड़ा हुआ मिला या छप्पर फाड़ कर मिला, लाला रूपाराम के सितारे फिर गए। लाला रूपाराम के बड़े भाई लाला रोचूराम के घर जब गौरी का जन्म हुआ तो उसके बाद उसकी आर्थिक हालत सुधरती चली गई। यह देखकर लाला रूपाराम के मन में भी आया कि उसके घर भी एक लड़की का जन्म होना चाहिए। सामान्यतः यह माना जाता है कि परिवार में किसी लड़की का होना उस परिवार में लक्ष्मी होने के समान है, क्योंकि लड़की देवी का रूप होती है। लाला रूपाराम ने अपने भाई की सुधरती हुई आर्थिक हालत को देखा था, इसलिए उसके मन में भी यह इच्छा जागती है कि उसके घर में भी लड़की होनी चाहिए। लाला रूपाराम ने इसके लिए जगह-जगह मान्यताएं ली। उसके घर लड़की का जन्म हुआ और उसकी हालत सुधरने लगी।
आलोच्य गद्यांश में लड़की के महत्व को स्वीकारा गया है। इसके साथ ही धन प्राप्ति की लालसा में लड़की के प्रति लाला रूपाराम के मन में जो भाव थे वह इस गद्यांश में स्पष्ट हो रहे हैं। स्कूल में भी सुनते हैं बड़ी तारीफ थी, लेकिन इसने सब रेड़ कर दी। उसे यह विश्वास हो गया कि लड़की सचमुच लक्ष्मी है और जब यह दूसरे की हो जाएगी तो इसका भी एकदम सत्यानाश हो जाएगा। इसी डर से न तो किसी को आने जाने देता है और न उसकी शादी करता है। उसकी हर बात पर पुलिस के सिपाही की तरह नज़र रखता है, उसकी हर बात मानता है, उसकी हर जिद पूरी करता है, लेकिन निकलने नहीं देता। लक्ष्मी सोलह की हुई, सत्रह की हुई, अठारह, उन्नीस, साल पर साल बीत गए। पहले तो वह सबसे लड़ती थी, बड़ी चिड़चिड़ी और जिद्दी हो गई थी। कभी कभी सबको गाली देती और मार भी बैठती थी। फिर तो मालूम नहीं क्या हुआ कि घंटों रात रात भर जोर जोर से रोती रहती। फिर धीरे धीरे उसे दौरा पड़ने लगा। चौकीदार दिलावर सिंह, मिस्त्री सलीम और गोविंद के बीच का वार्तालाप। चौकीदार गोविंद को लाला रोचूराम और उसकी लड़की गौरी का किस्सा सुनाता है और यह भी बताता है कि रोचूराम की मृत्यु के बाद कैसे लाला रूपाराम ने लक्ष्मी पर पहरा बिठा दिया। मिस्त्री सलीम लक्ष्मी की सुंदरता की प्रशंसा करता है। आलोच्य गद्यांश में चौकीदार के माध्यम से लक्ष्मी के व्यक्तित्व और उसकी विकृत मानसिकता के संबंध में चित्र उपस्थित किया गया है। चौकीदार कहता है कि लक्ष्मी पढ़ने में बहुत तेज थी, किंतु उसके पिता लाला रूपाराम ने उसकी पढ़ाई छुड़वा दी, आने जाने वालों पर रोक लगा दी और पुलिस के सिपाही की तरह नज़र रखते हुए उसका विवाह भी नहीं करता। उसे डर है कि कहीं उसके विवाह के बाद उसके भाई की तरह उसका भी दिवाला न निकल जाए। लक्ष्मी की उम्र बढ़ते हुए 25-26 के करीब हो गई और अब उसमें मानसिक विकृति भी आ गई। कभी वह हंसती है, कभी रोती है, तो कभी मारती पीटती है। घंटों रात रात भर रोती है और अब तो उसे दौरे भी पड़ने लगे हैं। आलोच्य गद्यांश में यह बात उभर कर सामने आती है कि यदि अनावश्यक रूप से किसी लड़की पर प्रतिबंध लगा दिया जाए तो लक्ष्मी जैसी सुंदर और प्रतिभाशाली लड़की भी मानसिक रूप से विक्षिप्त और विकारग्रस्त हो सकती है।
गोविंद के मन में अपने आप एक सवाल उठा, क्या मैं ही पहला आदमी हूँ जो इस पुकार को सुनकर ऐसा व्याकुल हो चुका हूँ, या औरों ने भी इस आवाज़ को सुना है और सुनकर अनसुना कर दिया है? और क्या सचमुच जवान लड़की की आवाज़ को सुनकर अनसुना किया जा सकता है? चौकीदार दिलावर सिंह और मिस्त्री सलीम से सब कुछ जानने के बाद जब गोविंद अपनी कोठरी में आता है, तब वह आधी रात को लेटे लेटे लक्ष्मी के बारे में सोचता है और मोमबत्ती की रोशनी में उसकी आंखों के आगे सारी बातों का एक एक चित्र साकार हो उठता है। जब गोविंद ने गर्म गर्म आंसू बहाती मोमबत्ती की धुंधली रोशनी में लक्ष्मी द्वारा स्याही से रेखांकित पंक्तियों को पढ़ा तो उसके मन में अपने आप यह प्रश्न उभर कर सामने आया कि इस संसार में लक्ष्मी जैसी कितनी लड़कियां हैं जो अपने जीवन की त्रासद व्यवस्थाओं के बीच इस प्रकार के संदेश मुझ जैसे युवकों को दे देती हैं, और क्या इस तरह का मैं पहला व्यक्ति हूँ जो इस तरह की कातर प्रकार को सुनकर व्याकुल हो गया हूँ। वह यह भी सोचता है कि मेरे अतिरिक्त भी और कोई व्यक्ति हैं जिन्होंने इस तरह की विवश युवा लड़की की पुकार को सुना हो और सुनने के बाद कुछ भी न कर पाने की स्थिति में इस तरह की प्रणय याचना को अनसुना कर दिया हो। गोविंद बार बार इस विषय में सोचता है और महसूस करता है कि क्या कभी इस प्रकार की परिस्थितियों में लक्ष्मी जैसी किसी युवा लड़की के कातरता से भरे हुए प्रणय निवेदन को कैसे अनसुना किया जा सकता है। आलोच्य गद्यांश में राजेंद्र यादव ने मनोवैज्ञानिक आधार पर गोविंद की मानसिकता को अभिव्यंजित किया है। कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जिन्हें देखकर ऐसा लगता है कि उनका समाधान होना चाहिए, किंतु परिस्थितियां इतनी उलझी हुई होती हैं कि उनका समाधान चाहते हुए भी नहीं हो पाता। आलोच्य कहानी Jahaa Laxmi Kaid Hain हिंदी के सुप्रसिद्ध कहानीकार और नई कहानी के प्रणेता राजेंद्र यादव द्वारा रचित एक बहुचर्चित रचना है, जिसके माध्यम से रचनाकार ने नई कहानी के शिल्प में रूढ़िग्रस्त समाज में पलने वाली एक युवा, सुंदर, चंचल और तेज तर्रार लड़की लक्ष्मी की त्रासदी को चित्रित किया है। हमारा यह समाज कुछ अपवादों को छोड़कर रूढ़िवादिता में लूटती, पीटती, कूटती संकीर्ण स्वार्थजन्य मानसिकता के कतिपय अंधेरों में घिरा हुआ है।
जहाँ लाला रूपाराम जैसे आत्मकेंद्रित, रूढ़िवादी, अंधविश्वासी और अविवेकी व्यक्तियों के कारण लक्ष्मी जैसी न जाने कितनी लड़कियों के जीवन और उनके भविष्य अंधकारमय होते जा रहे हैं। यह भी एक विसंगति है कि परिवार की मर्यादा में बंधी हुई ये संस्कारी लड़कियां इस प्रकार की स्थितियों के विरुद्ध न तो विरोध कर पाती हैं और न ही अपने जीवन और इच्छाओं के साथ साहस जुटाते हुए न्याय कर पाती हैं। समाज में चौकीदार दिलावर सिंह जैसे कुछ व्यक्ति जरूर हैं जो इस प्रकार की स्थितियों के प्रति अपना आक्रोश व्यक्त करते हैं, किंतु समाज और न्याय व्यवस्था के आगे कुछ भी कर पाने में असमर्थ होते हैं और गोविंद जैसे युवक बहुत कुछ चाहने के बाद भी मौन दर्शक बने रहते हैं। राजेंद्र यादव ने इस कहानी के माध्यम से यह संदेश भी दिया है कि अपने जीवन और अपनी महत्वाकांक्षाओं के लिए किसी दूसरे व्यक्ति के जीवन और उसके भविष्य से खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। आलोच्य कहानी Jahaa Laxmi Kaid Hain मानव मन के अंदर सुप्त अंतर्द्वंद को उभारती है और मानवीय संवेदना को जागृत करती है। कथावस्तु की संयोजना, पात्र विधान, उद्देश्य और कहानी के अन्य तत्वों के धरातल पर यह एक सफल कहानी है। कथाकार राजेंद्र यादव ने आलोच्य कहानी में जिस समस्या को उठाया है वह सार्वभौमिक, सार्वकालिक और सार्वजनीन है, इसलिए यह कहानी प्रत्येक युग में प्रासंगिक बनी रहेगी।